हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल Sarkari babu में। तो गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि FSSAI ने जो internship के लिए निकाली है वो आप किस तरह से एलिजिबल हैं और किस तरह से आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। देखिए, ये जो है नोटिफिकेशन तीन दिसंबर को उन्होंने वेबसाइट पे अपलोड किया था। आज छः दिसंबर हो चुकी है और तीन दिन बीत चुके हैं, है ना। साथ में ये जो internship है जनवरी दो हज़ार बाईस की में स्टार्ट होगी, ठीक है, स्टार्टिंग, और under the scheme of internship twenty twenty one twenty two, है ना। और साथ में इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और कैसे आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। देखिए, जिन्होंने फुल टाइम ग्रेजुएट किया है, पोस्ट ग्रेजुएट है या जो है हायर डिग्री परस्यू कर रहे हैं from a recognised institute within India abroad in any of the following, ठीक है। तो आप अगर पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री परस्यू कर रहे हैं बीटेक में, बीई में, है ना, chemistry, biochemistry, food technology, food nutrition, edible oil technology, microbiology, dairy technology, agricultural और horticultural science, industry microbiology, biotechnology, ये सब आप देख लेना, है ना, एंड क्वालिटी एश्योरेंस। या फिर आप बीबीए कर रहे हो, एमबीए कर रहे हो, या आप पीजी डिप्लोमा डिग्री कर रहे हो journalism, mass communication, public relation, या BE BTech computer science information में कर रहे हो, या post graduate degree diploma in public policy administration, या बैचलर ऑफ लॉ या मास्टर ऑफ लॉ, एलएलबी या एलएलएम कर रहे हो, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अच्छा देखिए, स्टूडेंट इन द थर्ड और fourth year of bachelor programme in food technology और related fields can also apply, ठीक है, ये लोग भी अप्लाई कर पाएंगे जो फोर्थ ईयर या थर्ड ईयर बैचलर प्रोग्राम में है, ठीक है, जो परस्यू कर रहे हैं सिर्फ वही इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। और साथ में internship जो दी जाएगी आपको तीन महीने की दी जाएगी, जनवरी से स्टार्ट होगी, जिसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं छः महीने के लिए, ठीक है। और कोई भी internship आपको एक मंथ से कम की ऑफर नहीं की जाएगी, तो इसके लिए आप निश्चिंत रहिए, कम से कम तीन महीने मिलेंगे और इसको आगे छः महीने तक एक्सटेंड भी करा सकता है, ठीक है। काम कहाँ करेंगे आप, तो ये फिरोज शाह कोटला रोड जो है नई दिल्ली, FSSAI का हेडक्वार्टर जो है यहाँ पे। साथ में नॉर्दर्न रीजन जो है नेशनल लेबोरेटरी इंदिरापुरम गाजियाबाद में है, है ना। तो यहाँ पे next to CISF camp, यहाँ पे आपको जो है internship के लिए काम करने के लिए मिलेगा, ठीक है। साथ में वेस्टर्न रीजन जो है यानी कि मुंबई, यहाँ पे भी आपको internship का मौका मिलेगा। साउदर्न रीजन जो कि चेन्नई में है, ठीक है, यहाँ पे, या फिर आपका जो है सॉल्ट लेक कोलकाता, साथ में अहिंसा खंड इंदिरापुरम गाजियाबाद, यहाँ पे आपको मौका मिलेगा internship करने का। या फिर फूड लेबोरेटरी कोलकाता जो है, एक लेबोरेटरी कोलकाता में है, वहाँ पे काम करने का मौका मिलेगा internship में। अच्छा, क्या क्या काम करना पड़ेगा, तो देखिए, पहले तो आपके पास एक लैपटॉप होना चाहिए, ठीक है। FSSAI जो आपको वर्क स्पेस प्रोवाइड करेगा, नेट प्रोवाइड करेगा, लेकिन रहने और ट्रैवल करने की कोई फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करेगा, आपको खुद बियर करना पड़ेगा ये, ठीक है। रहना खाना आप जो है खुद देखिए। अच्छा, एप्लीकेशन प्रोसेस क्या है, देखिए, ये शॉर्ट यहाँ पे आपको जो है तीन दिसंबर से एप्लीकेशन डालना स्टार्ट हो जाएंगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन है, जैसे आपने फॉर्म फिल किया था ऐसे ही होगा ये। तीन तेरह दिसंबर तक अगर आपके कोई छोटे भाई बहन जो परस्यू कर रहे हैं तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, फुल टाइम होना चाहिए, कोई ये नहीं कि मतलब आप डिस्टेंस से कर रहे हो वो एलिजिबल नहीं है। तेरह तारीख लास्ट डेट है ऑनलाइन सबमिशन की, और तेईस दिसंबर को रिजल्ट डिक्लेयर कर देंगे। साथ में जो है तीन जनवरी को ज्वाइनिंग दे देंगे और आप जो है वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। At a time of joining, joining के टाइम पे इंटर्न जो है उनको एक लेटर देना पड़ेगा अपने इंस्टीट्यूट से कि उन्हें कोई आ, कि आपका स्टेटस जो है आप एज ए स्टूडेंट हैं और उन्हें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है आपको अलाउ करने के लिए internship प्रोग्राम में, ठीक है। तो आप जो है अपने इंस्टीट्यूट से लिखवा लीजिएगा, है ना, जो परस्यू कर रहे हैं थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर में वो भी जा सकते हैं internship के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे काम का क्या करना पड़ेगा आपको, देखिए अगर आप हेडक्वार्टर डिवीजन में जाते हैं तो आपको standards, codex, compliance, FSMS यानी कि food safety management compliance system जो है इनका, उसके बारे में, ठीक है, human resource, finance accounts, imports, ये सारी ब्रांच में आपको काम दे दिया जाएगा। internship में मतलब आपको सिखाया जाएगा। आगे आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है, फॉर्म्स वगैरह आते हैं तो आपको इसमें बेनिफिट मिलता है, ठीक है। साथ में फूड इंपोर्ट, क्लियरिंग्स और लाइसेंस किस तरह आता है उस पर भी आपको काम करना पड़ेगा, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता में, ठीक है। गाजियाबाद में क्या करना पड़ेगा, गाजियाबाद और कोलकाता में फूड सैम्पलिंग जो होती है यहाँ गाजियाबाद की लैब में और कोलकाता की लैब में, तो वो टेस्ट करने का आपको मौका मिलेगा। यहाँ पे आपको वो चीज़ सिखाई जाएंगी, मतलब अकॉर्डिंग टू your qualification आपको जो है काम प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। असाइनमेंट्स क्या रहेंगे, ठीक है, आपको अटैच कर दिया जाएगा जो भी इनके डिवीजन है, हेडक्वार्टर, लैब वगैरह, इन सब में आपको दस हज़ार रुपये पर मंथ के दिए जाएंगे, ठीक है, जो ये internship पीरियड के लिए एज ए रिम्यूनरेशन, ठीक है। लेकिन इन, जो डिजर्विंग इंटर्न्स हैं वो अटेंडेंस, असेसमेंट इसके बेसिस पे आपको इवेलेट करेगी कमेटी, ठीक है। सर्टिफिकेट दिया जाएगा आपको, all the interns will be awarded a certificate on successful completion of internship, है ना। जो आपकी internship कंप्लीट हो जाएगी तो आपको यहाँ पे एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा कि आपने इस तरह से काम किया। डिजिटली साइंड है जो इनके जो है ASSISTANT डायरेक्टर एचआर के, ह्यूमन रिसोर्स के, उनका साइन है डिजिटल। तो गाइज ये आप जो है अपने भाई बहन या आप कोई रिलेटिव हो उन्हें बता सकते हैं, उन्हें एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस मिलेगा, साथ में दस हज़ार का स्टाइपेंड भी मिलेगा। तो एक वो जो एक्सपोजर होता है वो चीज़ मिलेगी उन्हें और आगे हेल्प भी करेगी, ठीक है। अब फिर भी कोई डाउट हो, जैसे बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि ये मेरे पास पार्ट टाइम में, तो फुल टाइम वाले ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें अपनी क्वालिफिकेशंस देख लीजिएगा, यहाँ पे सारे इन्होंने दे रखा है, यहाँ पे क्लियर कर रखा है, इन्होंने कुछ भी इक्विवेलेंट नहीं बोला है, मतलब आपके इन सब में से ही होना चाहिए, ठीक है। आप इसका नोटिफिकेशन मेरी वेबसाइट, मेरे telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं, मैं यहाँ पे अपलोड कर दूंगा, ठीक है।
ज़्यादातर इन्होंने सबको कंप्लीट कर दिया है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वाले भी ले लिए है ना, लॉ वाले भी ले लिए, मास कम्युनिकेशन वाले भी ले लिए, ठीक है, B B A M B A वाले भी ले लिए। तो बाकी आप देख लेना, ठीक है। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक ज़रूर करके जाना, है ना, और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और जो लोग तैयारी कर रहे हैं तो गाइज़ अपनी तैयारी अच्छे से रखिए, क्योंकि इसकी जो एग्ज़ाम डेट है वो फरवरी स्टार्टिंग है, है ना। कभी भी इसके जो है जो वो है एडमिट कार्ड के बारे में सूचना आपको मिल जाएगी। जैसे ही कुछ भी मेरे को पता चलता है, जहाँ से भी मेरे सोर्सेज हैं, तो I will definitely let you know, ठीक है। तो आप तैयारी अपनी कंटिन्यू रखिए। Okay guys, thank you for watching this video.